नमस्कार, नहीं welcome you studyiq. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। मिडल ईस्ट में अगर हम देखें तो पूरी दुनिया वेट कर रही है कि अब क्या होगा, क्या Iran बदला लेगा। हाल ही में जैसे आप लोग जानते हैं हमास के लीडर को Iran में मार दिया था। इसको लेकर कई थ्योरी सामने आई कि ये ड्रोन से मारा गया है, इसे एयरप्लेन से मारा गया था, ये स्टेल्थ बॉम्बर यूज़ किया। कई लोग बहुत सी बातें कर रहे थे, मगर अब बात पता लगी है कि हमास के लीडर जब Iran में गए थे तो जहां पर वो रुके वहां पर दो महीने पहले ही Israel की एजेंसीज ने एक बॉम्ब प्लांट कर दिया था और एक लॉन्ग टर्म थिंकिंग के हिसाब से हमास के लीडर को Iran की कैपिटल में मार दिया गया। और ये ऑब्वियसली Iran के लिए एक बहुत ही बड़ी ह्यूमिलिएशन है। और अब दुनिया क्वेश्चन यही उठा रही है कि will Iran and Israel go to war, क्योंकि स्टेक्स अब बहुत ज़्यादा ऊंचे उठ चुके हैं। Israel कहीं भी हेजिटेट नहीं कर रहा। और Iran में कई मस्जिदों पे आप अगर देखोगे तो रेड फ्लैग ऑफ रिवेंज आपको दिखेगा। हालांकि इनके यहाँ ये चीज़ कॉमन भी है, मगर इतने बड़े स्केल पर मैंने ये आज तक देखा नहीं है। और इसी के रिस्पॉन्स में एयर India ने अपनी सारी फ्लाइट्स Israel को ये कैंसिल कर दी हैं 8 अगस्त तक। आप सोच सकते हैं अभी 2 अगस्त चल रहा है, आने वाले छः दिन तक हम मान के चल रहे हैं कि कुछ बड़ा हो सकता है Israel और Iran के बीच में। तो सारी फ्लाइट्स, ना सिर्फ India ने, ये एक ग्लोबल फिनोमेना है, चाहे यूरोपियन एयरलाइंस आप देख लीजिए या फिर रशियन, एशियन एयरलाइंस, यहाँ पे आप देख पाओगे यूएस एयरलाइंस, सब ने अपनी फ्लाइट्स कैंसिल कर दी है टू Israel. क्योंकि ऑब्वियसली देखिए हम ये नहीं चाहेंगे कि जब Iran कुछ बड़ा करे, मान लो Iran बहुत सारे मिसाइल्स, ड्रोन्स ये बरसा देता है Israel पर, कोई भी नहीं चाहेगा कि रास्ते में उनका पैसेंजर प्लेन आ जाए और 300-400 इनोसेंट लोग मारे जाएं। और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि जो यूएस स्टॉक मार्केट लगातार गिर रही है, पिछले एक महीनों में हमने देखा कि नैस्डैक कंपोजिट ये 1200 पॉइंट से ऊपर गिर चुका है, इंडियन स्टॉक मार्केट ने भी गिरना स्टार्ट कर दिया है, तो क्या ये Israel Iran टेंशन्स को ध्यान में रख के हो रहा है? देखिए एक छोटा सा यहाँ पर रोल Israel Iran का है, मगर मेजर रीजन यूएस की मार्केट फॉल का है कि यहाँ पर रिसेशन का डर फिर से खड़ा हो चुका है। नाउ इस टॉपिक पर यूएस स्टॉक मार्केट में क्रैश क्यों आ रहा है और ट्रंप ने ये बात क्यों कही थी कि मैं चाहता हूं मेरे प्रेसिडेंट बनने से पहले ही स्टॉक मार्केट क्रैश कर जाए, इस पे आप अगर एक सेपरेट वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अगर बहुत से लोग चाहेंगे तो मैं इन डिटेल आपको बताऊंगा कि क्यों दुनिया मान के चल रही है कि एक मेगा स्टॉक मार्केट क्रैश बहुत ज़्यादा करीब है और डोनाल्ड ट्रंप की जो स्टेटमेंट है जिसमें इन्होंने ग्रेट डिप्रेशन तक की भी बात करी थी वो भी डिस्कस करेंगे। तो लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, अगर काफ़ी लोग इंटरेस्टेड हुए तो इस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। ना मुझको यहाँ पर एक बात यह भी ऐड करनी पड़ेगी कि हाँ बिल्कुल Iran और Israel war या फिर मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट, इसका डर तो बना हुआ है, मगर बात अब सिर्फ Iran और Israel के बीच में नहीं रही। यहाँ पे turkey का भी एक बहुत ही बड़ा इशू है। इससे पहले turkey इतना ज़्यादा प्रोएक्टिव था नहीं एंटी Israel स्टेटमेंट्स को लेकर, मगर रिसेंटली आपने देखा होगा जब हमास के लीडर को मारा गया, turkey ने अपना फ्लैग आधा नीचे कर दिया। ये बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट है और साथ में turkey ने अपने पूरे देश में 2 अगस्त को शोक मनाया है कि हमास के लीडर मारे गए, हमको बहुत ज़्यादा दुख है इस बात का। और जब इन लोगों ने इस पर एक पोस्टर बनाया और इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म पर अपनी सरकारी हैंडल पे डाला और इंस्टाग्राम ने वो पोस्टर हटा दिया, turkey ने पूरे देश में इंस्टाग्राम को ही बैन कर दिया है। ये मैं आपको बता दूं, ये सारे इंडिकेशन है एक ऐसे कंट्री के that does not care about economy, उसको लोगों की चिंता नहीं है, वो एक war के रास्ते चल चुका है। एर्दोआन ऑलरेडी कह चुके हैं इससे पहले कि ये एक बार को Israel एंटर कर देंगे, ये इनकी जो मिलिट्री है ये पैलेस्टीनियंस को बचाने के लिए Israel को इन्वेड करने को भी तैयार है। ये बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट थी और मैंने आपको बताया था कि अब Israel एक कोशिश ये स्टार्ट कर देगा कि turkey को नेटो से बाहर निकाल दिया जाए। और Israel के विदेश मंत्री ने हाल ही में नेटो को यह कहा है कि प्लीज जल्द से जल्द turkey को अपने ग्रुप से बाहर निकाल दीजिए, क्योंकि इससे ये होगा कल को अगर मान लो Israel को बॉम्बिंग करनी है turkey की तो नेटो वाला इशू सामने नहीं आएगा, क्योंकि नेटो के आर्टिकल 5 के अंडर आपको पता होगा एक नेटो कंट्री पे अटैक तो मतलब कि सब पे अटैक। तो Israel आने वाले कुछ सालों में, हो सकता है महीनों में भी, जिस तरीके से चीज़ें हो रही हैं, एवरीथिंग इज हैपनिंग फास्ट। मैं ये बोलूँगा, कई लोग कह रहे थे सर जो आप कह रहे थे वही हुआ है। हाँ कुछ हद तक, मगर आप ये कहोगे मैंने कहा था ये सब आराम आराम से होगा, बट ये बहुत फास्ट हो रहा है। ऑलमोस्ट आप कह लीजिए जो चीज़ें एक you know normal geopolitical analyst मेरे जैसा मान के चलता है कि हाँ अभी ये होगा कुछ महीनों में, कुछ दिनों में वो चीज़ हो रही है। Everything is just on a fast track. और turkey देखिए हर तरफ से नेटो और Israel की कोऑपरेशन भी ब्लॉक कर रहा है। मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर नेटो देश फ्रस्ट्रेशन में आकर turkey को बाहर भी निकाल देते हैं, अगर turkey का यही रवैया रहा। और उसके बाद पॉसिबिलिटी है कि एक लार्ज स्केल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट हो सकती है यहाँ पर, जहां पे turkey, Iran, Israel ये सब इन्वॉल्व होंगे। अगर आप सोच रहे हैं कि ये जो दो देश हैं जॉर्डन और इजिप्ट, ये भी तो मुस्लिम मेजोरिटी कंट्रीज हैं, ये Israel को अटैक नहीं करेंगे, तो इसका आंसर है नहीं। इन दोनों कंट्रीज की जो गवर्नमेंट है, लोगों का पता नहीं, लोग एंटी Israel होंगे, यहाँ पे सोशल मीडिया पे Israel को गालियां निकाली जाती होंगी, मगर जो सरकारें हैं जॉर्डन में, इजिप्ट में, ये बहुत ज़्यादा प्रो यूएस हैं, तो ये लोग Israel के अगेंस्ट कुछ नहीं करने वाले। उल्टा अगर मान लीजिए यमन, Iran, turkey से कहीं से भी Israel की तरफ अटैक होता है तो ये सब देश यूएस, यूके के साथ मिलकर Israel को बचाने की कोशिश करेंगे। और इस सब के बीच एक कंट्री को भूलिएगा मत, वो देश है russia. नाउ इसके बारे में अभी आपको आर्टिकल्स अभी नहीं मिलेंगे, हो सकता है कि आने वाले कुछ दिनों में आर्टिकल्स इस पर आएं, मगर कई रिपोर्ट्स पब्लिश हो रही हैं कि russia ने सीक्रेटली वेपन्स भेजने स्टार्ट कर दिए हैं Iran को, क्योंकि Iran के विदेश मंत्री ने russia को, इवन चाइना को ये कहा है कि Israel ने लाल रेखा क्रॉस कर दी है। ये बार बार रेड लाइन का बहुत मेंशन कर रहे हैं कि बस अब पानी सर से निकल चुका है, अब हम यहाँ पे टॉलरेट नहीं कर सकते। हमास के लीडर को भी मार दिया, हिजबुल्लाह का एक बहुत ही बड़ा लीडर था उसको भी मार दिया, ये कंटिन्यू नहीं हो सकता, Israel must be punished. Now again इसमें एक मैं कहूँगा पॉसिबिलिटी ये भी है, जिस तरीके से हमास के लीडर को मारा गया, Iran और उसकी प्रॉक्सीज हमास, हिजबुल्लाह, नेतन्याहू को मारने की कोशिश करे या फिर Israel के और भी जो कई बड़े नेता हैं उनको भी मारने की कोशिश करे, अगर उनको वहां पे कुछ दिखेगा नहीं कि कुछ you know break through हो नहीं सकता, तो उस केस में मेरे हिसाब से एक अंधाधुंध मिसाइल ड्रोन का अटैक ये लोग कर सकते हैं Israel पर। बट ईदर वे सिचुएशन देखिए बहुत टेंस है। भारत सरकार ने एडवाइजरी भी जारी करी है कि Israel जाना है अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, रुका नहीं जा रहा, तो भी कंसिडर करिएगा। सिचुएशन मिडल ईस्ट में कुछ ही घंटों में मैं कहूँगा बहुत ज़रा ख़राब हो सकती है। एक इवेंट होगा, उसके रिस्पॉन्स में एक और इवेंट होगा, तो things can go very wrong. और ऑब्वियसली कुछ अगर अपडेट्स आती हैं, कुछ अगर होता है, तो मैं आपके लिए updated video on StudyIQ लाता रहूंगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा कि हाल ही में India ने 300 मिलियन डॉलर का लोन ऑफर किया है किस एशियन कंट्री को? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, मंगोलिया, अफगानिस्तान, वियतनाम या फिर थाईलैंड। इस टॉपिक पर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं, तो should be an easy question. Comment section में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही आंसर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट मैसेज, studyiq का Pratigya batch, the most enrolled batch in StudyIQ's history. बहुत सारे बच्चों ने from all over India StudyIQ के प्रतिज्ञा इवनिंग बैच में एनरोल किया है। और मैं आपको फाइनली ये बता दूं कि अब ये एनरोलमेंट समाप्त होने वाली है। 3 अगस्त, ये डेट याद रखिएगा, 3 अगस्त के बाद प्रतिज्ञा इवनिंग बैच, इसमें एनरोलमेंट समाप्त हो जाएगी। ये एक न्यू फ्रेश बैच है जिसके जरिए आप यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं फ्रॉम द स्क्रैच. तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का इवनिंग प्रतिज्ञा बैच। याद रखिएगा 3 अगस्त के बाद इस बैच में एनरोलमेंट बंद हो जाएगी। यूनिक बैच है, इवनिंग में सारी क्लासेस आपकी यहाँ पे होगी, मॉर्निंग की जगह इवनिंग में, और एक बहुत ही रीजनेबल प्राइस में। देखो ये जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, never pay this price, use करिए कोड PD10 और आप एक डिस्काउंटेड रेट पर ये कोर्स कर सकते हैं परचेज। आपको twenty eight thousand five hundred rupees पे करने होंगे फॉर 30 मंथ्स कोर्स। 30 महीने तक आपके पास टाइम होगा, आप आराम से प्रिपेयर करके खुद को रेडी करके एक जेन्युइन अटेम्प्ट दे सकते हैं यूपीएससी एग्जाम का, क्योंकि इस कोर्स में आपको मिलती है live classes, one to one mentorship, answer writing program, prelims test series. और studyiq ओपनली ये भी कहता है आप प्रीलिम्स क्लियर करिए, जो भी आपने पैसा भी भरा है ना ये, ये हम आपको रिफंड कर देंगे और साथ ही साथ इसी परचेज में मतलब पैसा तो आपको वापस मिल गया, साथ ही साथ अब studyiq मेंस और इंटरव्यू की भी जो आपकी तैयारी है वो करवाएगा। आपको ऑप्शन दी जाएगी कि या तो आप अगर अपने घर से ही तैयारी करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं, अगर आप चाहें, आपका मन कर रहा है तो studyiq की टीम के साथ मिलकर इन दिल्ली आप प्रिपरेशन कर सकते हैं मेंस और इंटरव्यू की। The option will be yours. तो 3 अगस्त लास्ट डेट है, make sure to remember this. और इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.